जय हिंद friends, welcome back my YouTube channel updated new. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, मलंग होंगे। फ्रेंड्स आज की इस नई वीडियो के अंदर हम बात करने वाला SSC MTS 2022 से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन थे, आपके डाउट्स थे, जो आपने कमेंट किए थे उसके बारे में। फ्रेंड्स आप पूछ रहे थे कि 41 परसेंटेज कल आरटीआई का रिप्लाई आया आपके SSC MTS 2022 के अंदर मात्र 41 परसेंट कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया है, तो इसका क्या इफेक्ट पड़ने वाला कट ऑफ पर, और आफ्टर नॉर्मलाइजेशन के बाद कितने नंबर पर कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हो सकता है, कितने मार्क्स होने चाहिए नॉर्मलाइजेशन के बाद सिलेक्शन के लिए, और फाइनल कैटेगरी वाइज कितना कट ऑफ जा सकता है आपका MTS 2022 का। इसके साथ ही रिजल्ट कब तक डिक्लेयर किया जा सकता है ऑफिशियली, और यहाँ पर पॉसिबल डेट की बात करेंगे, ज्वाइनिंग कब तक कराई जा सकती है SSC MTS 2022 वाले कैंडिडेट्स को। फ्रेंड्स अगर उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। फ्रेंड्स कल आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है आपका MTS 2022 के एग्जाम के अंदर बाईस लाख सतहत्तर हज़ार नौ सौ सत्तानवे कैंडिडेट्स अपेयर हुए, मात्र 41% अप्रोक्स कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया है और इकतीस लाख पचानवे हज़ार छः सौ निन्यानवे कैंडिडेट्स ने एग्जाम छोड़ दिया, एग्जाम नहीं दिया MTS 2022 का। फ्रेंड्स तो देखिए एग्जाम छोड़ने वाले कैंडिडेट्स की संख्या बहुत ज़्यादा है और जो आपका यहाँ पर फॉर्म फिल किए गए थे चौवन लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ छियानवे अप्रोक्स फॉर्म फिल किए गए थे। फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपके पर सीट कंपटीशन की बात करें आपका अब, तो यहाँ पर एक सौ इक्यासी कैंडिडेट्स का पर सीट कंपटीशन रह जाता है फ्रेंड्स जब आपका अटेंडेंस का रेशियो आया उसके बाद। फ्रेंड्स ये मात्र संख्या है, इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। इसमें से बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे ही होंगे जो एग्जाम देने गए हैं, कंपटीशन की रेंज में नहीं आते, सीरियस तैयारी करने वाले कैंडिडेट्स की संख्या कम ही होती है। देखिए आपका अटेंडेंस का परसेंटेज देखिए तो आपका देखिए यहाँ पर अट्ठावन पॉइंट चार प्रतिशत कैंडिडेट्स ने एग्जाम छोड़ दिया आपके। देखिए लगभग आपके अट्ठावन परसेंट कैंडिडेट्स ने एग्जाम नहीं दिया, मात्र फोर्टी वन परसेंट कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया MTS 2022 का। फ्रेंड्स इसका बेसिक रूप से कट ऑफ पर इफेक्ट देखने को मिलने वाला है। अब यहाँ पर बात करें आपका कैटेगरी वाइज फॉर्म की संख्या, तो यूआर से यहाँ पर मात्र आठ लाख फॉर्म फिल किए गए थे समथिंग, ओबीसी के यहाँ पर चौबीस लाख फॉर्म फिल किए गए हैं फ्रेंड्स आपके, ईडब्ल्यूएस से यहाँ पर आपके तीन लाख के समथिंग फॉर्म फिल किए गए हैं, एससी से यहाँ पर चौदह लाख फॉर्म फिल किए गए हैं और एसटी से यहाँ पर पाँच लाख के समथिंग फॉर्म फिल किए गए फ्रेंड्स। कैटेगरी वाइज ये फॉर्म फिल किए गए हैं अप्रोक्स, और यहाँ पर अभी तक ऑफिशियल डाटा नहीं आया किस कैटेगरी के अंदर कितने कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया है और किस कैटेगरी के अंदर कितने कैंडिडेट्स एबसेंट रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर सिर्फ टोटल कैंडिडेट्स का, यहाँ पर प्रेजेंट कैंडिडेट्स का डाटा दिया गया है अभी तक। जैसे ऑफिशियल डाटा आता है आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा, और यहाँ पर आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जल्दी जल्दी आपको अपडेट्स मिलती रहे फ्रेंड्स। तो यहाँ पर एक कट ऑफ की बात करें फ्रेंड्स, अगर आपका रो स्कोर बन रहा है आफ्टर आंसर की के बाद, अगर आपके नब्बे के आसपास नंबर बन रहे हैं तो आपके चांसेस बन जाते हैं। मैं rank iq के बेसिस पे कह रहा हूँ फ्रेंड्स, rank iq पे जो नॉमिनेशन दिखाया जा रहा है आपका तीस तीस नंबर का नॉमिनेशन दिखाया जा रहा है। अगर आपकी शिफ्ट हार्ड होती है और यहाँ पर आपका तीस नंबर तक नॉमिनेशन में बढ़ जाता है तो यहाँ पर आप एक सौ बीस वाले कैंडिडेट्स में आ जाते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर अगर आपके शिफ्ट में स्कोर एवरेज स्कोर कम रहा हो रहा होगा और आपका शिफ्ट हार्ड होगा तो आपका नॉमिनेशन के अंदर जरूर ना जरूर बेनिफिट देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। तो अगर आपके यहाँ पर इसके आसपास नंबर बन रहे हैं तो भी आपके चांसेज है। अगर आपके यहाँ पर तीस के आसपास नंबर बढ़ते हैं, पच्चीस नंबर बढ़ते हैं, बीस नंबर बढ़ते हैं, तो यहाँ पर देखिए अगर तीस नंबर बढ़ते हैं तो यूआर कैटेगरी वाले यहाँ पर एक सौ बीस हो जाएगा। अगर कोई एस सी एस टी वाला कैंडिडेट उसके यहाँ पर बीस पच्चीस नंबर बढ़ जाते हैं तो एक सौ दस के आसपास आ जाता है, तो उसका यहाँ पर फाइनली सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आपका सब कुछ नॉर्मलाइजेशन के ऊपर डिपेंड करने वाला है। और rank iq ने यहाँ पर डिटेलली बता दिया कि किस कैटे किस शिफ्ट के अंदर कितना यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन होने वाला है। तो आपका शिफ्ट वाइज डिटेल डाल दिया गया है आपकी rank iq पर। आप जाके यहाँ पर मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूँ। कल यहाँ पर rank iq ने पीडीएफ डाल दी कि किस शिफ्ट के अंदर एवरेज स्कोर कम हो रहा है, किस शिफ्ट में ज़्यादा हो रहा है, मतलब कि किस शिफ्ट में नॉर्मलाइजेशन ज़्यादा होने वाला है और किस शिफ्ट में कम होने वाला, पूरा डिटेलली पीडीएफ के रूप में बताया है। तो आप अपनी जाके शिफ्ट देख सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर एक आपके cut off friends expected cut off की बात करें आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, अगर आप you are category से बिलोंग करते हैं और यहाँ पर आपका 114 से 120 के बीच यहाँ पर कट ऑफ जाने की पॉसिबिलिटी के आफ्टर नॉर्मलाइजेशन इतना जाए फ्रेंड्स। मैक्सिमम आपका 120 के आसपास जा सकता है, मिनिमम 114 के आसपास जा सकता है फ्रेंड्स। और यहाँ पर अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं आपका 112 से 118 के बीच कट ऑफ जा सकता है या इस रेंज के बीच रह सकता है फ्रेंड्स। यहाँ पर मैक्सिमम देखिए आपका तब जाएगा ओबीसी का जब यहाँ you are का मैक्सिमम जाता है, जैसे you are का 120 जाएगा तो यहाँ पर आपका 118 के आसपास जाएगा फ्रेंड्स। क्योंकि ओबीसी और you are का आप प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देखोगे तो यहाँ पर सिमिलर ही मिलने मिलेगा आपको, एक नंबर से दो नंबर के बीच यहाँ पर कम रहेगा, मतलब इतना अंतर रहता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप लोगों का ज़्यादा अंतर नहीं रहने वाला ओबीसी और you are के अंदर। तो देखिए आपका ईडब्ल्यूएस की बात करें, यहाँ सबसे कम फॉर्म फिल अप्लाई किए गए हैं और यहाँ पर इसके कट ऑफ की बात करें आफ्टर नॉर्मलाइजेशन 110 से 14 रह सकता है फ्रेंड्स। अगर कोई ईडब्ल्यूएस वाला कैटेगरी कैंडिडेट है उसके मैक्सिमम मार्क्स आते हैं तो वो यहाँ पर you are के अंदर काउंट होगा। यहाँ पर देखिए अगर आपका एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपका 106 से 100 यहाँ पर 107 से 110 के बीच मार्क्स बन रहे हैं तो यहाँ पर आपका सिलेक्शन होने के चांसेज है फ्रेंड्स। एस टी कैटेगरी की बात करें 103 से 106 के बीच मार्क्स यानी फाइनल कट ऑफ जाने के चांसेस है फ्रेंड्स। ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, संभावित कट ऑफ है, हम ये नहीं कह रहे कि यही कट ऑफ जाने वाली है, बट यहाँ पर एक संभावित आंकड़ा है कि इतना जा सकता है। और आप इसके अंदर प्लस माइनस दो नंबर कर लीजिए, इतना अगर आपका यहाँ पर नंबर आ रहा है नॉर्मलाइजेशन के बाद तो इतना आपका कट ऑफ जा सकता है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए अगर आपका अभी नब्बे बन रहा है और नॉर्मलाइजेशन के अंदर rank iq के डाटा के अकॉर्डिंग अगर आपके 30 नंबर 25 नंबर यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन बढ़ता है तो यहाँ देखिए आपके 90 से 120 हो जाएंगे, तो आपका सीधा सीधा यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांसेस बन जाते हैं। कोई एसटी कैटेगरी का कैंडिडेट है यहाँ पर उसके भी पिचासी बन रहे हैं और नॉर्मलाइजेशन के अंदर उसके यहाँ पर 30 नंबर बढ़ जाते हैं तो फ्रेंड्स उसके भी यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांसेस बन जाते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए सब कुछ आपके नॉर्मलाइजेशन के ऊपर डिपेंड करने वाला है। तो यहाँ पर ये नॉर्मलाइजेशन किस प्रकार होने वाला है तो ये एसएससी का ऑफिशियल जब स्कोर कार्ड आएगा तभी पता चलेगा कि मैक्सिमम कितने मार्क्स बढ़ते हैं। अभी rank iq पे और अन्य सोर्स पे बताया जा रहा है कि 30 से 35 नंबर तक बढ़ाए जा रहे हैं, बट मान के चले कि जितना मैक्सिमम बढ़े उतना यहाँ पर आपकी कट ऑफ ज़्यादा जाने वाली है, जितना नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा बढ़ेगा उतना ज़्यादा आपका कट ऑफ जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर एक पॉसिबल RESULT DATE की बात करें, आपका रिजल्ट यहाँ पर फ्रेंड्स जो यहाँ पर आ सकता है, अभी आपका फाइनल आंसर की आएगा, फाइनल आंसर की के बाद आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा फ्रेंड्स। तो अभी फाइनल आंसर की आप 4 जुलाई तक लास्ट अपनी आंसर की देख सकते थे। अब यहाँ पर आप फाइनल आंसर की जारी होने वाला जल्दी देखने को मिल जाएगा, 4-5 दिन बाद आंसर किया जाएगा फाइनल, उसके बाद आपका रिजल्ट आ सकता है। जो मैक्सिमम टाइम की बात करें यहाँ पर आपका ये आपका यहाँ पर जो है अगस्त का फर्स्ट वीक तक यहाँ पर आपका आंसर यहाँ पर रिजल्ट जारी किया जा सकता है। और मिनिमम टाइम की बात करें यहाँ पर आपका जुलाई के लास्ट वीक के अंदर आपका रिजल्ट आ सकता है फ्रेंड्स। यहाँ पर ये पॉसिबल डेट है कि इनके बीच आपका रिजल्ट आया आ जाए जुलाई के लास्ट वीक और अगस्त के फर्स्ट वीक के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि ज्वाइनिंग प्रोसेस जल्दी कंप्लीट करानी है। आपका SSC MTS 2023 के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, इसे भी प्रोसेस के अंदर है और यहाँ पर इसे भी कंप्लीट कराना है 2023 के अंदर। तो यहाँ पर 2022 वालों को जल्दी जल्दी ज्वाइनिंग देनी है और आपको पता है अभी मिशन मोड के तहत सभी भर्तियाँ कराई जा रही है, तो यहाँ पर आपका काम थोड़ा जल्दी हो रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको जल्दी ज्वाइनिंग मिल जाएगी, सितंबर के मंथ तक मान के चले कि आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा SSC MTS 2022 वाले कैंडिडेट्स का।